नमस्कार, iic nata classes की ओर से आपका स्वागत है। इस व्याख्यान में हम ताजमहल के निर्माण की प्रक्रिया, उसकी वास्तुकला, उपयोग की गई सामग्रियों और इसके ऐतिहासिक महत्व पर गहन चर्चा करेंगे। आखिर में हम ताजमहल पर 20 वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का एक सेट प्रस्तुत करेंगे जो आपकी समझ को और भी मजबूत करेगा। ये प्रश्न आपके ज्ञान को परखने और ताजमहल की विशेषताओं को याद रखने में मदद करेंगे। आइए इस रोमांचक यात्रा की शुरुआत करते हैं। ताजमहल, आगरा, एक प्रेम की अद्भुत कहानी का प्रतीक। यह सबसे खूबसूरत इमारत है जिसे सम्राट शाहजहां ने अपनी प्रिय पत्नी महारानी अर्जुमंद बानू बेगम, जिसे हम मुमताज महल के नाम से जानते हैं, की याद में बनवाया। ताजमहल यमुना नदी के किनारे सफेद संगमरमर से निर्मित है। महारानी मुमताज महल की मृत्यु 1631 में प्रसव के दौरान हुई थी। वह मंत्री आसफ खान की बेटी और महारानी नूरजहां की भतीजी थी। उन्हें उनके ससुर जहांगीर ने मुमताज महल की उपाधि दी। यही कारण है कि ताजमहल का नाम मुमताज से जुड़ा है। ताजमहल उस भूमि पर स्थित है जो कभी आमेर के राजा जय सिंह का उद्यान था। यह प्रेम की स्मृति में एक स्मारक के रूप में स्थापित किया गया। इसकी योजना में एक मकबरा और तीर्थस्थल का समावेश है, जिसमें उद्यान, बाजार और सेवा कक्ष शामिल हैं, जो चारदीवारी से घिरे हुए हैं। शाहजहां आगरा किले से ताज को देखने के लिए नदी के किनारे से आते थे। ताज का प्रवेश द्वार लाल बलुआ पत्थर से बना है, जिसमें सफेद संगमरमर की नक्काशी और कुरान की आयतों की सुलेख कला है। प्रवेश द्वार में प्रवेश करते ही एक भव्य बगीचा नजर आता है, जिसके पीछे मकबरा भवन और पश्चिम में एक मस्जिद, पूर्व में मेहमान खान की इमारत है। बगीचे का झुकाव और स्तर इस तरह से बनाया गया है कि पानी लगातार ताज के पीछे से बहता रहे। इसका मकबरा सत्तावन वर्ग मीटर का है, 33 मीटर ऊंचा है और 6.7 मीटर ऊंचे संगमरमर के चबूतरे पर स्थित है। प्याज के आकार का गुंबद 25 मीटर ऊंचा है, जो इसे और भी शानदार बनाता है। शाहजहां और मुमताज महल के मकबरे भव्यता से अलंकृत हैं, हीरे, क्रिस्टल और विभिन्न कीमती पत्थरों से जड़े हुए हैं। प्रकाश संगमरमर की जाली से होकर अंदर आता है, जिससे कमरा एक अद्भुत वातावरण प्रस्तुत करता है। ताजमहल का प्रवेश द्वार लाल बलुआ पत्थर से बना है, जिस पर सफेद संगमरमर की जड़ाई और सुलेख है। यह दो मंजिला है और इसके दोनों ओर अष्टकोणीय मीनारें हैं। 22 छोटे गुंबद ताज के निर्माण में लगे वर्षों की संख्या को दर्शाते हैं।
प्रवेश द्वार को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि ताज प्रवेश द्वार से एक छोटे सफेद रत्नों के ताबूत जैसा दिखाई देता है। ताजमहल प्रेम और समर्पण का एक अमिट उदाहरण है, जो सदियों से लोगों को मंत्रमुग्ध करता आ रहा है। ताजमहल को देखने का अनुभव अविस्मरणीय है। धन्यवाद। 1. Who commissioned the construction of the Taj Mahal? A. Emperor Akbar. B. Emperor Shah Jahan. C. Emperor Aurangzeb. D. Emperor Jahangir. 2. What is the primary material used in the construction of the Taj Mahal? A. Limestone. B. Red sandstone. C. White marble. D. Brick. 3. In which city is the Taj Mahal located? A. Delhi. B. Agra. C. Jaipur. D. Varanasi. 4. What was the name of Shah Jahan's wife for whom the Taj Mahal was built? A. Noor Jahan. B. Arjumand Banu Begum. C. Mumtaz Mahal. D. Jahanara Begum. 5. When did Mumtaz Mahal pass away? A. 1628. B. 1631. C. 1632. D. 1643. 6. The Taj Mahal is situated on the banks of which river? A. Ganges. B. Yamuna. C. Saraswati. D. Godavari. 7. What title was given to Mumtaz Mahal by her father-in-law Jahangir? A. Begum. B. Shehzadi. C. Moti Mahal. D. Mumtaz Mahal. 8. What type of garden layout is featured at the Taj Mahal? A. Formal gardens. B. Japanese gardens. C. Rock gardens. D. Wildflower gardens. 9. How tall is the main dome of the Taj Mahal? A. 25 meters. B. 33 meters. C. 57 meters. D. 64 meters. 10. What is the shape of the main dome of the Taj Mahal? A. Square. B. Pyramid. C. Onion-shaped. D. Circular. 11. Which emperor would travel along the river bank to view the Taj Mahal? A. Akbar. B. Aurangzeb. C. Shah Jahan.
D. Jahangir. 12. What kind of inscriptions are found on the entrance gate of the Taj Mahal? A. Poems. B. Quranic verses. C. Historical dates. D. Personal messages. 13. What does the central water body in the garden represent? A. Prosperity. B. Purity. C. Reflection. D. Love. 14. How many smaller domes are there on the Taj Mahal? A. 10. B. 12. C. 22. D. 25. 15. What kind of architectural style does the Taj Mahal represent? A. Gothic. B. Renaissance. C. Mughal. D. Baroque. 16. What is the purpose of the two buildings flanking the main tomb? A. Living quarters. B. Guest houses. C. A mosque and a guest house. D. Storage facilities. 17. What is the significance of the number of small domes on the entrance gate? A. They represent the number of builders. B. They represent the years taken to construct the Taj Mahal. C. They are decorative elements. D. They symbolize the stages of love. 18. What is the area of the main tomb in square meters? A. 33. B. 57. C. 77. D. 87. 19. What enhances the beauty of the central chamber in the Taj Mahal? A. Colorful paintings. B. Glass chandeliers. C. Intricate marble inlay work. D. Wooden carvings. 20. What feature of the Taj Mahal contributes significantly to its ethereal beauty? A. Its size. B. The quality of marble. C. The number of tourists. D. The gardens surrounding it.